अगर पानी की तरह पैसा हाथ में नहीं रहता तो जल्द अपनाएं ये टिप्स। वास्तुशास्त्र में परंपरागत और स्थानीय संस्कृति के अनुभवों पर आधारित उपाय बताए गए हैं। इसमें एक और जहां वास्तुशास्त्र की बात की गई है तो दूसरी ओर सामुद्रिक विज्ञान को बताया गया है। वास्तुशास्त्र में दिए गए इन उपायों का प्रयोग करने से हर तरह के आर्थिक संकट दूर होते हैं और घर में सुख, शांति, समृद्धि और धन की आवक बनी रहती है। इस वीडियो में हम वास्तुशास्त्र के कुछ ऐसे ही कुछ खास उपायों को जानेंगे जिससे घर में सुख शांति बनी रहती है और घर में धन का प्रभाव बना रहता है। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि लक्ष्मी माता का आशीर्वाद आप पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माता जरूर लिखें। आइए जानते हैं वास्तुशास्त्र के कुछ खास उपायों के बारे में। नंबर एक, नाक और कान छिदवाएं। कुंडली की जांच करके किसी अच्छे मुहूर्त में बुधवार के दिन नाक और कान छिदवाएं या गुरुवार के दिन गुड़ का दान कर दें। नाक में चांदी का तार तैंतालीस दिन तक डालकर रखें और कान में सोने का तार। नंबर दो, सूरमा लगाएं। घर में काला और सफेद खड़ा सूरमा रखें और उसे आंखों में लगा ले। कुंडली अनुसार पाँच ग्राम सूरमा डली गाड़ने की सलाह भी दी जाती है। नंबर तीन, चांदी की डिब्बी। घर की तिजोरी या अलमारी में ढक्कन लगी चांदी की डिब्बी रखें, जिसमें पानी भरा हो उसे रखें। जब भी पानी सूख जाए तो उसे तुरंत फिर से भर दें। नंबर चार, आलू का दान। शुक्रवार के दिन किसी जरूरतमंद को आलू का दान करें और अपने जीवन में देवी महालक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए पूरे मन से श्री सूक्तम का जाप करें। नंबर पाँच, पत्थर की घट्टी। घर में पत्थर की छोटी सी घट्टी रखें। नंबर छह, शहद। मिट्टी के बर्तन में शहद भरकर उसे ढककर घर में कहीं उचित स्थान पर रखें। नंबर सात, चांदी का टुकड़ा। चांदी का एक चौकोर टुकड़ा अपने पास रखें या घर की तिजोरी में रखें। नंबर आठ, गुड़। देशी गुड़ घर में रखें और समय-समय पर उसे थोड़ा-थोड़ा खाते रहें। नंबर नौ, कुत्ते। प्रतिदिन कुत्ते को रोटी खिलाते रहें। ऐसा करने से घर में सुख शांति बनी रहती है।
नंबर दस, कंबल। मंदिर में सफेद और काला दो रंगी कंबल दान करें या किसी गरीब को दे दें। नंबर ग्यारह, अन्नदान। वृक्ष, चींटी, पक्षी, गाय, कुत्ता, कौवा, कछुआ, मछली, वृद्ध, अनाथ, कन्या, अशक्त मानव आदि प्राणियों के अन्नजल की व्यवस्था करें। नंबर बारह, छाया दान करें। शनि के मंदे कार्य न करें, जैसे परस्त्रीगमन, शराब पीना, ब्याज का धंधा करना और किसी मनुष्य या प्राणी को सताना। प्रति शनिवार को छाया दान नहीं कर सकते हैं तो कम से कम ग्यारह शनिवार को छाया दान करें। नंबर तेरह, नारियल का उपाय। पानीदार नारियल लेकर अपने और अपने परिवार के सदस्यों के ऊपर से 21 बार वार कर उसे अग्नि में जला दें। नंबर चौदह, नारियल का दूसरा उपाय। छह नारियल लेकर इसी तरह 21 बार वार कर बहते पानी में बहा दें। नंबर पंद्रह, सिरहाने रखे लौटा। तांबे के लोटे में जल भरकर उसे सिरहाने रखकर सोएं और सुबह उठते ही उसे बाहर डाल दें या कीकर के वृक्ष में डाल दें। ऐसा कम से कम तैंतालीस दिन तक करें और यदि इससे ज्यादा दिनों तक करते ही रहेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। नंबर सोलह, पुजारी को दान। मंदिर के वृद्ध पुजारी या शिक्षक को पीला वस्त्र, धार्मिक पुस्तक या पीले खाद्य पदार्थ दान करें। नंबर सत्रह, सिक्के का उपाय। किसी की शवयात्रा में श्मशान से लौटते वक्त कुछ सिक्के पीछे फेंकते हुए घर आ जाएं और स्नान कर लें। सिरहाने रात को एक तांबे का सिक्का रखें। सुबह उस सिक्के को किसी श्मशान में फेंक आएं। नंबर अठारह, सिक्के दान। किसी सफाई कर्मी को कुछ सिक्के का दान करें। नंबर उन्नीस, तांबे के सिक्के का उपाय। तांबे के गोल सिक्के में छेद करके उसे किसी लाल या सफेद धागे में पिरोकर गले में पहने। नंबर बीस, पानी में बहाना। बहते पानी में रेवड़ियां, बताशे, शहद या सिंदूर बहाएं। नंबर इक्कीस, कन्याओं को भोजन कराएं। नवरात्रि या बुधवार के दिन कन्याओं को हरे वस्त्र और हरी चूड़ियां दान करें और उन्हें भोजन कराएं। या 21 शुक्रवार नौ वर्ष से कम आयु की पांच कन्याओं को खीर व मिश्री का प्रसाद बांटें। नंबर 22, सेंधा नमक। सोते समय अपना सिर पूर्व की ओर रखें और अपने सोने के कमरे में एक कटोरी में सेंधा नमक के कुछ टुकड़े रख लें।
नंबर तेईस, दही स्नान। शुक्रवार को पानी में 100 ग्राम दही मिलाकर स्नान करें और जब भी स्नान करें तो लकड़ी के पाट पर बैठकर ही करें। नंबर 24, तिलक। माथे पर चंदन या केसर का तिलक लगाएं। कम से कम 43 दिन तक ऐसा करें और लगाते ही रहें तो कोई भी परेशानी नहीं आएगी। नंबर 25, कपूर। घर में सुबह और शाम को कपूर जलाएं और सुगंधित वातावरण बनाकर रखें। नंबर 26, वृक्ष को जल अर्पण। पीपल, बरगद, नीम और केले की जड़ में नित्य जल चढ़ाएं। नंबर 27, चांदी का गिलास। चांदी या तांबे के गिलास में ही पानी पिएं। शीत प्रकृति है तो तांबे के गिलास का उपयोग करें। नंबर 28, पीतल के बर्तन। घर के किचन में पीतल और तांबे के बर्तनों की अधिकता होनी चाहिए। नंबर 29, रिश्तों का सम्मान। सभी रिश्ते और नातों का सम्मान करें। नंबर 30, हनुमान चालीसा। प्रतिदिन हनुमान मंदिर जाएं और हनुमान चालीसा पढ़े। हनुमान जी को चोला चढ़ाएं। प्रतिदिन नहीं जा सकते हैं तो प्रति मंगल, गुरु और शनिवार को मंदिर जाएं। एकादशी, प्रदोष या गुरुवार को व्रत रखें। नंबर 31, ठोस चांदी का हाथी। घर में कम से कम 150 ग्राम चांदी का ठोस हाथी घर में रखें। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है और नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। नंबर 32, अगर शादी विवाह की बात नहीं बन पा रही तो घर से निकलने से पहले तांबे के बर्तन में पानी और शक्कर मिलाकर रख दें और घर से निकलते वक्त इसे पीकर जाएं। नंबर 33, शनिवार के दिन पर कांसे की कटोरी में सरसों के तेल के अंदर सिक्का डालकर उसमें अपनी परछाई को देखें। इसके बाद इस सामान को शनिदेव के मंदिर में कटोरी के साथ किसी को दान कर दें। नंबर 34, कन्या के विवाह में किसी तरह की बाधा आ रही हो तो हर सोमवार को उ सोमेश्वराय नमः मंत्र का जाप करते हुए भगवान शिव को दूध, जल, बेलपत्र अर्पित करें। इसके अलावा किसी शिव मंदिर में बैठकर रुद्राक्ष की माला पर से इसी मंत्र का जाप करें। अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर ले। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।